वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
यूपीपीएससी अपर prelims की परीक्षा अब दिसंबर माह 2024 में प्रस्तावित है। जैसा कि आयोग का notification आया था 16 अक्टूबर को, आगामी दिसंबर माह के मध्य तक आयोजित हो सकती है। तो अभी से आपके पास करीब 55 दिवस बच रहे हैं। इस 50 दिवस भी अगर मान लें exam date की क्लैरिटी ना होते हुए, तो 50 दिवस का जो क्रैश कोर्स शुरू हुआ है स्टडी फॉर सिविल सर्विस का, आप इसको ज्वाइन करके पूरी तैयारी कर सकते हैं। बीच में एग्जाम पोस्टपोनमेंट की वजह से कई लोग स्टडी ट्रैक से हट चुके थे, तो ऐसे लोग पेड ग्रुप में आकर के पूरी तैयारी कर सकते हैं हमारे प्रैक्टिस रिसोर्सेज के माध्यम से। चाहे आप प्रैक्टिस वाला ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, चाहे कंप्लीट नोट्स वाला हमारा ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। जो लोग भी 19 अक्टूबर 2024 को शुरू हुए हमारे पेड ग्रुप में ज्वाइन हुए हैं, आप सभी के लिए Strategy वीडियो है, इसको शुरू से लेकर आखिर तक देखिएगा। जितने भी यूपीपीएससी की Strategy वीडियो हम बनाते हैं वो एक घंटे एक घंटे से ऊपर के होते हैं, लेकिन अब जो कि 50 दिवस बच रहे हैं, to the point most important चीज़ें जो आपको स्टडी करनी चाहिए पेड ग्रुप मेंबर्स को, उसके बारे में हम ब्रीफली आपको बता दे रहे हैं। तुरंत ही आपको स्टडी करना शुरू कर देना चाहिए। जो लोग भी 50 डेज वाले ग्रुप में आए हैं, ये मान कर चलिए कि आपको मिनिमम 7 घंटे, मैक्सिमम 9 10 11 घंटे जितना आप मैक्सिमम इसको बढ़ा सकते हैं बढ़ाइए। मिनिमम जो है यहाँ पर 7 आवर्स का रिक्वायरमेंट है। 7 आवर्स अगर आप डेली नहीं देते हैं तो आप जो है आ, सारा स्टडी मटेरियल और प्रैक्टिस रिसोर्स कवर नहीं कर पाएंगे और एग्जाम में आपको डिफिकल्टी हो सकती है। 7 घंटे मिनिमम आपको देने हैं, 9 घंटे से लेकर अगर 11 घंटे तक दे सकते हैं स्टडीज़ को तो आपको देना चाहिए अब। और जो कि ये एग्जाम की डिमांड है, लास्ट टाइम आपने देखा था थोड़ा सा VACANCY कम होने की वजह से CUTOFF ज़्यादा चला गया था। इस बार नंबर ऑफ वैकेंसीज अच्छी खासी हो सकती हैं। आ, कुछ जगह से पता चल रहा है कि 900 प्लस वैकेंसीज हो सकती हैं, CUTOFF थोड़ा सा कम रह सकता है, लेकिन इतना भी नहीं कम जाएगा कि जो है 40-50 क्वेश्चंस में ही हो जाए, ऐसा कभी नहीं होगा। 2018 में भी 900 प्लस वैकेंसीज थी, लेकिन उसका CUTOFF आप देख सकते हैं। हालांकि पेपर वो ईजी था, थोड़ा सा अलग बात है वो। कुल मिलाकर के कितना आपको टारगेट करना है, CUTOFF कितना जाता है, कितने नंबर ऑफ सही क्वेश्चन टारगेट करने, सब कुछ इसमें आपको हम बताने वाले हैं। बिंदुवार ध्यान से सुनते हुए समझते हुए चलिएगा। स्टडी फॉर सिविल सर्विस का prelims 2024 का ये लास्ट ऑफिशियल पेड बैच हो सकता है अगर अब exam date आगे नहीं बढ़ती है तो। संभावनाएं कोई नहीं है, लेकिन संभावना तो ऐसे पहले भी नहीं थी। बार बार साल भर एग्जाम को शिफ्ट किया गया है इस साल, तो मैं ये मानकर चल रहा हूँ कि एक पॉसिबिलिटी ये भी लेकर चलते हैं। लेकिन हम होप करते हैं, आशा करते हैं कि जितने सारे लोग वेट कर रहे हैं, कई लोग मल्टीपल टाइम्स रिवाइज कर चुके हैं, अब एग्जाम आगे ना बढ़े, दिसंबर मध्य तक हो ही जाए, ठीक है। तो आप लोग Mains फिर बाद में दें। कुल मिलाकर बात यह है कि इतनी बार एग्जाम पोस्टपोन हुआ है तो कई सारे लोग यहाँ पर आगे आए हैं जो PREPARATION नहीं कर पाए थे मार्च में, उनको मौका मिला, जो जुलाई में नहीं कर पाए थे उनको अब मौका मिल रहा है। कंपटीशन इससे बढ़ेगा और CUTOFF ज़्यादा साइड ही रहेगा, चाहे पेपर जो है मॉडरेट साइड आए, ईजी साइड आए, चाहे टफ साइड आए, CUTOFF बढ़ना यहाँ पर तय है। नंबर ऑफ सीट्स भी बढ़ी हैं, लेकिन CUTOFF जो है बहुत कम नहीं जाने वाला पिछले बार की तुलना में। पिछली बार CUTOFF ज़्यादा गया था।
एग्जीक्यूटिव पोस्ट की संख्या बहुत कम थी लास्ट ईयर की VACANCY में 125 यहाँ पर कट ऑफ गया था, लेकिन इस बार भी ऐसा नहीं हो सकता कि बिल्कुल जो है 100 से नीचे चला जाए। मैं अनुमान करके चल रहा हूँ 115 कट ऑफ के लिए अभी भी तैयारी आपको करनी चाहिए। नंबर ऑफ सीट्स बढ़ने के बाद भी चाहे जैसा पेपर आ जाए, ईजी या मॉडरेट या डिफिकल्ट, कट ऑफ इसी के अराउंड रहेगा एग्जीक्यूटिव पोस्ट के लिए। आ, करीब आपको 95 सही क्वेश्चंस टारगेट करने हैं, 95 प्लस सही क्वेश्चंस बिल्कुल किए जा सकते हैं। स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज के मटेरियल से आराम से कर सकते हैं। स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज के मटेरियल से 125 क्वेश्चंस आए थे लास्ट टाइम के prelims एग्जाम में, जिसमें ये कट ऑफ गया था आउट ऑफ 200। और हमारे 150 में से कितने क्वेश्चंस आए थे? 150 क्वेश्चंस में से 125 क्वेश्चन स्टडी मटेरियल से। आ, इसका प्रूफ वगैरह सब हम आपको दे चुके हैं, अभी मैं दिखाऊंगा अभी आगे। तो कुल मिलाकर आप स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज के स्टडी मटेरियल से आप कर सकते हैं बिल्कुल। 125 क्वेश्चन आए थे, सारी एफिशिएंसी नहीं भी दे पाए तो पचानवे प्लस आराम से करके अपने कट ऑफ निकालना सुनिश्चित कर सकते थे आप। पिछले वाले पेपर में भी जब कट ऑफ ज़्यादा गया था, पेपर भी मॉडरेट डिफिकल्ट साइड आया था। इस बार भी अगर ऐसा पेपर आता है 115 के अराउंड कट ऑफ जो एक्सपेक्टेड है नंबर ऑफ VACANCIES के हिसाब से, आप आराम से निकाल सकते हैं। अभी भी 50 दिवस जो बच रहे हैं इसका अच्छे से उपयोग करके अभी भी निकाला जा सकता है। कई लोग तो मल्टीपल टाइम्स रिवीजन पर हैं, वो अच्छे ट्रैक पर हैं। कई ऐसे सारे लोग हैं जो बहुत अच्छी तैयारी कर चुके थे लेकिन एग्जाम पोस्टपोन होने की वजह से ट्रैक से हट गए थे, वह लोग भी आए हैं। मैं उनके लिए रिकमेंड करूंगा कि जितने भी प्रैक्टिस रिसोर्सेज STRATEGY वीडियो में बताए जाएंगे आगे, उनको अच्छे तरीके से आपको यूटिलाइज करना है। तो जैसा कि यहाँ पर लिखा हुआ है, STRATEGY वीडियो जो लोगों को, आ, देखना जरूरी है, जो लोग पेड ग्रुप पे आए हैं आपको STRATEGY वीडियो पे देखना बहुत ज़रूरी है। फिर पेड ग्रुप में स्टडी मटेरियल कैसे देखने नाम से वीडियो है, उसमें बेसिक बताया गया कैसे पीडीएफ वगैरह आप डाउनलोड कर सकते हैं। अब पहले क्या होता था कि हम लोग थ्री स्टेज STRATEGY बताते थे जब लॉन्ग टर्म के ग्रुप हमारे चलते हैं, जैसे 2025 वाला चल रहा है उसमें हमने लॉन्ग टर्म STRATEGY बताई है, उसमें पहले बेसिक बुक और फिर, अ, समरी पीडीएफ अंडरस्टैंडिंग, उसके बाद आप थोड़ा बहुत प्रैक्टिस करना शुरू करते हैं, उसके बाद फाइनली लिस्टिंग कंपाइलेशन वाले मोड में आते हैं। लेकिन अभी 2024 में सिर्फ 50-55 दिवस बच रहे हैं, तो आपको सारी चीज़ें नहीं फॉलो करनी है। समरी, अ, पापा वीडियो की पीडीएफ या बेसिक बुक, अब इसको पढ़ने का टाइम नहीं है। कुछ स्पेशलाइज्ड स्टडी मटेरियल जो आपको ग्रुप में दिया गया है, अभी उसकी पूरी लिस्ट हम बताने जा रहे हैं इसी वीडियो में, उसके हिसाब से आपको स्टडी करना चाहिए। STRATEGY वीडियो पूरा देखना है शुरू से आखिर तक। स्टडी मटेरियल आपको वैसे तो बेसिक बुक वगैरह सब हमने दिया, लेकिन सारी चीज़ें पढ़नी नहीं है। पढ़ने के लिए क्या है वो आप भी वीडियो के अंतिम हिस्से में बताने जा रहे हैं। मटेरियल को शॉर्ट हमने किया है, जैसे टोटल करंट अफेयर जो स्टडी करनी है prelims के लिए आपको अक्टूबर 2023 से लेकर सितंबर 2024 तक का हमने दे दिया है। इसीलिए आप कहेंगे कि जब दिसंबर में होना है तो हमको दिसंबर 2023 से पढ़ना चाहिए, ऐसा नहीं सोचिए। ऐसा भी हो सकता है कि पुराना पेपर जो बन चुका होगा अक्टूबर 27 तारीख के लिए, वही पेपर एग्जाम में सामने आ जाए आपके। ऐसा पहले भी हुआ है। अगर एग्जाम सिर्फ 30 दिवस या 45 दिवस आगे बढ़ता है तो आयोग जनरली नया पेपर नहीं ड्राफ्ट करता है, आपको पुराने पेपर से ही उसमें देना पड़ता है एग्जाम। ऐसा पहले भी देखा गया है। तो अक्टूबर 2023 से लेकर सितंबर का आप पढ़िए, इतना थोड़ा बहुत के लिए रिस्क नहीं लेना है। अगर मान लीजिए अक्टूबर नवंबर 2023 पढ़ना भी पड़ रहा है तो पढ़िए उसको। ऐसा ज़रूरी नहीं है कि दिसंबर, अ, 2023 से पहले का करंट अफेयर पूछा ही नहीं जाएगा एग्जाम में, ऐसा नहीं मान करके चलिए। दोनों पॉसिबिलिटीज़ के हिसाब से आपको तैयार करना पड़ेगा। बाकी जो टोटल पीडीएफ दी गई है उसमें अक्टूबर का 2023 का, नवंबर 2023 का, दिसंबर 2023 का काफ़ी शॉर्ट करके अपडेट करके दे दिया गया है। जो जो चीज़ें बदल चुकी हैं, मान लीजिए दिसंबर मंथ में कई सारे अवार्ड एंड ऑनर आते हैं हर साल, तो उसको हम जो है अभी लेटेस्ट वाले अगर नवंबर में वो अवार्ड आ चुके हैं तो उसके हिसाब से करेंगे। कुल मिलाकर ये कि अक्टूबर नवंबर 2023 दिसंबर वाला आपको बहुत शॉर्ट में करके दे दिया गया है, उसको जरूर पढ़िएगा। उसके बाद आगे के मंथ का भी है, तो टोटल कंपाइलेशन हमने दे दिया है, हिंदी में अलग, इंग्लिश माध्यम में अलग, सिर्फ इसी को आपको स्टडी करना है। तो करंट अफेयर के लिए सिंगल पीडीएफ हमने दे दी, मल्टीपल मंथ्स की पीडीएफ नहीं पढ़ना है आपको, ना उसका बर्डन लेना है। कई बार चीज़ें अपडेट भी होती हैं, जैसे इंटरनेशनल सोलर अलायंस के जो पुराने मेंबर्स हैं अब नहीं ज़रूरी हैं, मेंबर नंबर निन्यानवे, एक सौ एक, एक सौ दो, बस इतना ही ज़रूरी है। लेटेस्ट मेंबर कौन बनाए, नेपाल बनाए, इस तरीके से सारी अपडेटेड चीज़ें आपको करंट अफेयर पीडीएफ फॉर्म में दे दी गई हैं। अभी कब तक का पढ़ना है, एग्जाम से सत्रह दिवस पहले का हम लोग देते हैं हमेशा, तो exam date एक बार आ जाए उसके सत्रह दिवस पहले का जितना बच रहा है वो आपको दे देंगे। अभी फिलहाल नवंबर मंथ की पीडीएफ आपके ग्रुप में आएगी और दिसंबर में कितने दिनों का पढ़ना है या फिर केवल पंद्रह ही नवंबर तक का या बीस नवंबर तक का, जितना भी रेडी करना है आपको आगे दे दिया जाएगा। उत्तर प्रदेश स्पेशल करंट अफेयर आपको जुलाई दो हज़ार तेईस से लेकर सितंबर दो हज़ार चौबीस तक का हमने दे दिया है, इतना सफिशिएंट है। आप जुलाई 2023 से ही पढ़ना होता है तो छोटा छोटा अपडेट होता है, आपको स्टडी करना चाहिए। कई बार स्टैटिक में पूछ लेते हैं पुराना अपडेट, तो उत्तर प्रदेश करंट अफेयर डेढ़ साल पहले का ही पढ़ना जरूरी होता है। और सभी सब्जेक्ट की prelims स्पेशल कंपाइलेशन जो है आपको लिस्टिंग कंपाइलेशन अपडेटेड वाली वो हमने आपको दे दी है ग्रुप में। ये वो वाली नहीं है जो मार्च में मिली थी, कुछ लोग मार्च वाली ले करके आपको बेवकूफ़ बना रहे हैं कि स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज की है, मार्च वाली नहीं है, ये अपडेटेड वाली जो है हमने आपको ग्रुप में दी है वो पढ़नी है, ठीक है। जो ये उन्नीस अक्टूबर वाले ग्रुप में जो लिस्टिंग कंपाइलेशन दी गई है ये वाली स्टडी करिएगा। अगर पुराना प्रिंट वगैरह किए हुए हैं तो उसको हटा दीजिएगा, उसमें हमने कई बार अपडेट किए हैं। कम से कम तीन टाइम्स रिवीजन करने का टारगेट रखना है लिस्टिंग कंपाइलेशन का। जीएस का जो कोर क्वेश्चंस आते हैं history, geography, polity, economy, environment के, इकोनॉमी स्टैटिक वाले सब इससे कवर होंगे लिस्टिंग कंपाइलेशन से। लिस्टिंग कंपाइलेशन को बहुत ध्यान से आपको स्टडी करना है, ठीक है। डेली करंट अफेयर अभी ग्रुप में आता जरूर रहेगा, लेकिन आप उसे छोड़ सकते हैं। अब डेली करंट अफेयर पढ़ने का ना समय है ना उसका रिलेवेंस है। डेली करंट अफेयर वैसे भी मेन स्पेसिफिक होता है, तो अब मेंस को इतना समय अब नहीं देना है। अब जब तक prelims नहीं हो जाता मेंस वाला पार्ट अभी के लिए आप छोड़ सकते हैं। कोई भी आप आंसर राइटिंग कर रहे हो, प्रैक्टिस कर रहे हो कहीं से, उसको छोड़ करके सिर्फ prelims पर ध्यान दीजिए अभी के लिए। प्रैक्टिस किन सोर्सेज से करनी बहुत ज़रूरी है। उत्तर ये है सिंपल और स्ट्रेट फॉरवर्ड कि आपको स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज के पेड क्विज से ही प्रैक्टिस करनी है, स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज के पीवाई कंपाइलेशन से प्रैक्टिस करनी है, स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज की टेस्ट सीरीज से ही प्रैक्टिस करनी है और किसी सोर्सेज से प्रैक्टिस नहीं करनी है। फर्जी मोटे मोटे जो पीवाईक्यू कंपाइलेशन ग्रुप में घूम रहे हैं, मतलब पूरे जो है स्टडी मटेरियल वाले सोर्सेस जहाँ जहाँ पर भी अवेलेबल हैं, बुक स्टॉल्स वगैरह, लाइब्रेरीज में वहाँ वहाँ घूम रहे हैं, उन सबको आपको इग्नोर कर देना है। अदरवाइज आपका कीमती समय चला जाएगा, आप क्वालिटी कंटेंट नहीं पढ़ पाएंगे, रेलिवेंट कंटेंट छोड़ देंगे, क्योंकि उसमें वही पुराने चालीस पचास सालों के क्वेश्चन भर रखे हैं जो अब आयोग कभी रिपीट नहीं करता है। चालीस पचास साल के क्वेश्चन लगा करके अगर आप चार क्वेश्चन सही कर पा रहे हैं एग्जाम में तो उससे बड़ी मूर्खता कुछ है नहीं। आप टोटल जो है स्टडी मटेरियल पढ़िए जो हमने आपको कंपाइलेशन लिस्टिंग फॉर्म में दे दिया है, इसमें कंसेप्चुअल और फैक्चुअल क्वेश्चंस दोनों को करने लायक आपको सारा कंटेंट मिल चुका है। रिकॉर्डेड वीडियो लेक्चर्स भी हमने दिए थे अपने ग्रुप में, अब रिकॉर्डेड वीडियोस देखने का उतना समय नहीं बचा है। रिकॉर्डेड वीडियोस के लिए जैसे कुछ लोग पूछेंगे तो क्या देख सकते हैं, तो मेरा उत्तर होगा मेरा अब नहीं देखना चाहिए आपको। जितनी बार मतलब जितनी देर में आप रिकॉर्डेड वीडियो लेक्चर देखेंगे उतनी देर में क्या कर सकते हैं, लिस्टिंग कंपाइलेशन को दो बार रिवाइज कर लेंगे, क्योंकि जो मटेरियल लिस्टिंग कंपाइलेशन में है वही रिकॉर्डेड वीडियो लेक्चर में समझाया गया है। तो मेरे हिसाब से कोई इतना फर्क पड़ेगा नहीं। रिकॉर्डेड वीडियोस आप ज़्यादा देखने का फ़ायदा नहीं मिलेगा। फ़ायदा क्या मिलेगा, बार बार जो है पढ़ी हुई चीज़ों को रिवाइज करने का। कंपाइलेशन और लिस्टिंग पीडीएफ अगर आप तीन बार रिवाइज करके चले गए, जो करंट अफेयर का कंपाइलेशन हमने दिया है ये अक्टूबर 2023 लेकर सितंबर का, इसको अगर आपने पढ़ लिया तो आराम से कट ऑफ निकल सकता है। थोड़ी बहुत प्रैक्टिस करनी पड़ेगी पेड क्विज से। प्रैक्टिस को तो समय देना ही देना है। सात घंटे जो मिनिमम बताए थे उसमें सात घंटे में से करीब डेढ़ घंटे तो आपको प्रैक्टिस पर ही देना है। प्रैक्टिस किन सोर्सेज से करना है वो हमने आपको स्पष्ट कर दिया। जो लोग खाली प्रैक्टिस वाले ग्रुप में आए हैं, यानी कि जो टेस्ट सीरीज और पेड क्विज में आए हैं, लगातार आप टेस्ट सीरीज और पेड क्विज लगाते रहिएगा। टेस्ट सीरीज और करंट अफेयर में जो लोग आए हैं टेस्ट सीरीज लगाइएगा और करंट अफेयर की वाली पीडीएफ जो है आपके ग्रुप में साझा कर दी जाएगी, उसको भी जरूर लगा लीजिएगा। इस स्टेज पर आकर के सभी स्टूडेंट्स के दिमाग में क्लैरिटी होनी चाहिए कितना टारगेट यहाँ पे करना है। एक्चुअल जो टारगेट है, एक, एक प्रिसाइज नंबर, वो तो आपको उसी दिन पता चलेगा जिस दिन क्वेश्चन पेपर आपके डेस्क पे होगा और एग्जाम का जो मतलब कह सकते हैं टाइम शेड्यूल शुरू हो चुका होगा, तीन घंटे में जो आपको अटेम्प्ट करना पड़ेगा वो तो है ही। लेकिन आ, कितने प्रश्न टारगेट करना चाहिए तैयारी के दौरान, ये स्पष्ट रखिए कि पचानवे सही, पचानवे प्लस सही क्वेश्चन आपका टारगेट होना चाहिए, निगेटिव मार्किंग हटा करके। 95 plus correct questions, negative marking और सारे डिस्प्यूटेड सवाल हटा करके। डिस्प्यूटेड सवाल बहुत ही निराशाजनक है कि इतनी बार जो है ये मुद्दा उठ चुका है, तब भी डिस्प्यूटेड सवाल अभी भी आते रहे हैं आयोग के द्वारा। अभी हाल में एक पेपर हुआ था उसमें भी पूछे गए थे। डिस्प्यूटेड सवाल का मतलब है कि जो प्रश्न गलत हो सकते हैं या फिर आयोग उनके उत्तर उत्तर कुंजी में गलत दे देता है। डिस्प्यूटेड सवाल का निराकरण होता है यूपीपीएससी में, बात सच है, लेकिन जब तक मॉडिफाइड किए हो आएगी तो तीन साल हो चुके होंगे, तब तक आप दूसरा prelims देकर के ये लोग सिलेक्ट भी हो चुके होंगे। तो मॉडिफाइड की आने से पहले जो सवाल डिस्प्यूटेड रह जाते हैं उसको हम लोग डिस्प्यूटेड सवाल बोलते हैं और उनकी संख्या हर पेपर में चार से पाँच देखने को मिलती है। तो डिस्प्यूटेड सवाल और निगेटिव मार्किंग हटा करके आपका स्कोर जो है पचानवे प्लस होना चाहिए। तो चाहे किस भी, किसी भी कैटेगरी में आप हों या फिर किसी भी पोस्ट के लिए आप कंटेंट कर रहे हो, आप क्वालिफाई जरूर करेंगे। एग्जीक्यूटिव पोस्ट के लिए इतना यहाँ पे सफिशिएंट होगा 95 प्लस क्वेश्चन, जिस हिसाब से क्वेश्चन पेपर बन रहे हैं। मॉडरेट से डिफिकल्ट लेवल ही एक्सपेक्ट करके चाहिए। इजी क्वेश्चन अभी तक तो नहीं है पिछले पाँच पाँच वर्षों से। 2018 वाला थोड़ा सा इजी कहा जा सकता था, लेकिन उसमें भी जो है कट ऑफ थोड़ा ज़्यादा चला गया था। थोड़ा एग्जाम इजी होने की वजह से कट ऑफ कई बार ज़्यादा चला जाता है। 126 नंबर कट ऑफ गया था और इसको इस बार भी पोस्ट 900 प्लस थी 2018 वाले साल में, और इस बार भी 900 प्लस पोस्ट लोग कह रहे हैं 2024 वाले साल में। लेकिन अगर पेपर मॉडरेट से डिफिकल्ट साइड रहता है तो इतना कट ऑफ नहीं जाएगा, 126 नंबर थोड़ा सा कम ही रह सकता है। लेकिन फिर भी मेरा आप सभी से अनुरोध है कि तैयारी के दौरान टारगेट आपको 95 प्लस रखना है। जिस दिन पेपर होगा उस दिन के हिसाब से आप थोड़ा बहुत एडजस्टमेंट इसमें कर सकते हैं क्वेश्चन पेपर को देखने के बाद।
2023 में 125 अंक यानी तिरानवे क्वेश्चन कट ऑफ़ गया था लगभग। अभी तक भी आपने देखा, कभी भी 94.5 क्वेश्चन प्लस से ज़्यादा नहीं गया कट ऑफ़, तभी मैं 95 प्लस यहाँ पे कह रहा हूँ। इसमें आराम से आपका कट ऑफ़ निकल जाएगा। इससे ज़्यादा टारगेट करने की तैयारी के दौरान ज़रूरत नहीं है। मान लीजिए बहुत ही हलवा पेपर आ गया, जिसकी उम्मीद खैर कम ही है, हलवा पेपर अब आता नहीं है पीसीएस का, तो आपको इसकी संख्या बढ़ा सकते हैं, अदरवाइज़ इतने में आपका काम हो जाएगा। यानी कि कुल मिलाकर ये है कि परीक्षा में हर पाँच में से तीन सही सवाल आपको निकालने हैं और कम से कम गलत सवाल करने का टारगेट रखना है, क्योंकि निगेटिव मार्किंग भी है, वन थर्ड की निगेटिव मार्किंग है, वन थर्ड की निगेटिव मार्किंग से बचना है। और किसी भी सूरत में आप जो है 120 सवाल ज़्यादा अटैम्प्ट मत करिए, क्योंकि जो 140 145 अटैम्प्ट करते हैं कई बार उनके सवाल गलत निकल आते हैं और संभावना भी रहती है आप पूरा पेपर नहीं कर सकते और ना ही पूरा पेपर करने की ज़रूरत है। 140 सवाल 130 सवाल मेरे हिसाब से अटेम्प्ट करने की आवश्यकता नहीं होती है। किस सब्जेक्ट के लिए क्या क्या दिया गया है सब्जेक्ट वाइज इसको देख लेते हैं हम लोग। जैसे हिस्ट्री के लिए कंपाइलेशन पीडीएफ, लिस्टिंग पीडीएफ दे दी गई है। फिर पीवाईक्यू जो compilation study for civil services का दिया गया है उसके हिस्ट्री क्वेश्चंस लगा लीजिएगा। टेस्ट सीरीज में जितना भी हिस्ट्री क्वेश्चंस कराए गए हैं वो हो जाएंगे, प्लस पेड क्विज में जितने हिस्ट्री क्वेश्चंस करा दिए गए हैं वो हो जाएंगे। तो इस तरीके से प्रैक्टिस और पूरी प्रिपरेशन इस तरीके से कंप्लीट हो जाएगी। रिकॉर्डेड वीडियो लेक्चर्स भी अवेलेबल हैं, जहाँ जहाँ पर आप फंसे जिस सेगमेंट में वहाँ देख सकते हैं। मान लीजिए मिडवल में कोई पोर्शन नहीं समझ में आ रहा आ पा रहा है आपको, सल्तनत काल का या मुगल काल का नहीं समझ में आ पा रहा है, वहाँ पे देख सकते हैं। सारे वीडियोस कंप्लीट करना क्या जरूरी है? उत्तर है नहीं, लेकिन जहाँ जहाँ पर आप फंसे स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज के एक्सक्लूसिव जो है पेड वीडियो लेक्चर्स से देख सकते हैं। इस बार तो पूरी सुविधा दी हुई है, आप अगर कहीं पर भी फंसते हैं आप वीडियो देख सकते हैं। कंपाइलेशन पीडीएफ या लिस्टिंग पीडीएफ में कोई आपको चीज़ नहीं समझ में आ पा रही, ज्योग्राफी कॉन्सेप्ट नहीं समझ पा रहे हैं, आप तुरंत ही वीडियो लेक्चर डाउनलोड करके उसमें देख सकते हैं। वो टेलीग्राम में ही आपको अवेलेबल करा दिया गया है इस बार, यूट्यूब वगैरह में देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी पेड ग्रुप मेंबर्स को। भूगोल में भी यही करना है, compilation PDF plus listing PDF, ये पूरा स्टडी मटेरियल हो गया। रिकॉर्डेड वीडियो लेक्चर्स दिए हुए हैं, जहां जहां पर आप फंसे वहां पर देख सकते हैं रिकॉर्डेड वीडियोस। मान लीजिए आप ह्यूमन ज्योग्राफी कॉन्सेप्ट नहीं समझ पा रहे हैं, रूरल अर्बन ट्रांजिशन जो है वो नहीं समझ पा रहे हैं, पॉपुलेशन थ्योरी नहीं आपके पल्ले पड़ रही है, तो रिकॉर्डेड लेक्चर्स का सहारा उसमें लिया जा सकता है। रिकॉर्डेड लेक्चर्स में क्या किया गया है, जो स्टडी मटेरियल है उसी को दिखाते हुए पीपीटी में सारी चीज़ें आपको समझा दी गई हैं। जो एग्जाम के लिए ज़रूरी है वो कॉन्सेप्ट बता दिए गए हैं, फैक्ट बता दिए गए हैं, क्वेश्चन किस तरीके से बन सकता है किसी पर्टिकुलर लिस्टिंग से वो भी बता दिया गया है। तो इसका पूरा भान आपको हो जाएगा वीडियो लेक्चर से। अदरवाइज नहीं भी देखना चाहते हैं तो ना देखें, कोई इसमें कंपल्शन नहीं है कि वीडियो ज़रूर देखना है, लेकिन कंपलसरी क्या है, कंपाइलेशन लिस्टिंग जरूर पढ़ना है। ज्योग्राफी की लिस्टिंग कंपाइलेशन और हिस्ट्री की अगर आप नहीं पढ़ करके जाएंगे तो बहुत ही घाटा आपको एग्जाम में होने वाला है। ऐसे राज व्यवस्था में करना है, सेम है, स्वभाव का मतलब है कि क्या करना है, लिस्टिंग और कंपाइलेशन दोनों चीज़ दी हुई है पॉलिटी की।
लिस्टिंग प्लस कंपाइलेशन पॉलिटी की गिवन है, इसको आप स्टडी करिए, ठीक है। इसमें लिस्टिंग पर खास बल देना है क्योंकि लिस्टिंग से मैक्सिमम क्वेश्चन आने वाले हैं पॉलिटी में। कंपाइलेशन में भी सारे कॉन्सेप्ट क्लियर करा दिए गए हैं, लेक्चर्स दिए गए हैं। मान लीजिए कंपाइलेशन में कोई चीज़ नहीं सोच पा रहे हैं, प्रेसिडेंट वाला पार्ट नहीं सोच पा रहे हैं और जो है अटॉर्नी जनरल वाला पार्ट नहीं सोच पा रहे हैं, संसद के कुछ बेसिक टर्मिनोलॉजी नहीं पल्ले पड़ रहा है, तुरंत वीडियो लेक्चर्स पे जाइए, जहाँ जहाँ तक नहीं समझ में आ रहा है वहाँ तक लेक्चर देख सकते हैं, बाद में आप छोड़ दीजिए। कुछ फैक्चुअल पार्ट है जैसे number of seats in Lok Sabha, Rajya Sabha, इसका वीडियो लेक्चर देखने की मेरे हिसाब से कोई नीड नहीं है। पार्लियामेंट वाला चैप्टर नहीं समझ पा रहे हैं, बिल्कुल देखिए आप। सेंटर स्टेट रिलेशन वाली चीज़ नहीं समझ में आ, आ पा रही है आपको, आप वीडियो लेक्चर में देख सकते हैं। स्टैटिक इकोनॉमी में क्या किया गया है, इकोनॉमी कंपाइलेशन आपको गिवन है, इसमें स्टैटिक इकोनॉमी सारी कवर्ड है, स्टैटिक इकोनॉमी सारी कवर्ड है। स्टैटिक इकोनॉमी और करंट इकोनॉमी में क्या अंतर होता है अभी हम आगे चल के बताने वाले हैं, जब सब्जेक्ट वाइज एनालिसिस करेंगे किस सब्जेक्ट या किस टॉपिक से कितने सवाल आते हैं, तो स्टैटिक इकोनॉमी इससे कवर हो जाएगी। और करंट की इकोनॉमी के लिए हमने बजट और इकोनॉमिक सर्वे के जो नोट्स दिए हैं जरूरी वाले, वो आपको करने हैं। बजट इकोनॉमिक सर्वे पूरा अपडेटेड, यूपी का बजट टोटल अपडेटेड दे दिया गया है, इसी को आप स्टडी करिएगा। पुराने डॉक्यूमेंट आप छोड़ दीजिएगा, इंटरिम बजट वगैरह आप नहीं पढ़ने की जरूरत है मेरे हिसाब से, ठीक है। जो बजट और इकोनॉमिक सर्वे के note study for civil service ने दे दिए ग्रुप में, खाली उसी को स्टडी करिए। यूपी का एक, मतलब कह सकते हैं बजट वाला पोर्शन एक बार देख लीजिएगा, यूपी की स्कीम्स वगैरह जो दी होंगी उसको देख लीजिएगा। एनवायरनमेंट में लिस्टिंग और कंपाइलेशन सफिशिएंट है, पीवाईक्यू कंपाइलेशन से एनवायरनमेंट के सवाल लगा लीजिएगा, टेस्ट सीरीज में क्वेश्चन है और सारे सब्जेक्ट में पेड क्विज तो है ही, पेड क्विज में तो ऑल सब्जेक्ट के क्वेश्चंस कराए जा रहे हैं, करंट अफेयर्स लेकर के सारे मिसलेनियस सब कुछ, तो पेड क्विज तो लगानी ही लगानी है। पेड क्विज लगाने से आप लगभग सारे ही टॉपिक्स के मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट्स का रिवीजन कर लेंगे ऑटोमेटिकली। इसके बाद जनरल साइंस में भी ऑल सेम है सब लिखा है, सेम है सब का मतलब इसमें भी लिस्टिंग और कंपाइलेशन पीडीएफ गिवन है, लिस्टिंग और कंपाइलेशन साइंस में भी गिवन है, इसका वीडियो लेक्चर भी गिवन है जिनकी साइंस वगैरह कमजोर है, आप देख सकते हैं रिकॉर्डेड वीडियो लेक्चर से एक बार पूरा। लिस्टिंग का देख सकते हैं, कंपाइलेशन का अलग अलग बना हुआ है, आप देख सकते हैं उसमें जहाँ जहाँ पर जो पोर्शन ना समझ में आ पा रहा हो क्लास वाइज दिया हुआ है। तो लिस्टिंग कंपाइलेशन ये हो गई। उसके अलावा पीवाईक्यू कंपाइलेशन जो हमने दिया है उससे क्वेश्चंस लगा लीजिएगा सारे। अब PYQ compilation study for civil services का हमने क्यों रिकमेंड किया है, ऐसी क्या खास बात है? खास बात बस यही है कि जितने इररेलिवेंट क्वेश्चन हैं जो बार बार लगातार सौ बार पूछे जा चुके हैं कि एलपीजी में कौन सी गैस आती है, वो ऐसे क्वेश्चन हमने हटा दिए हैं। मार्केट के पीवाईक्यू कंपाइलेशन में क्या है कि एक ही क्वेश्चन में एक ही फैक्ट अगर सौ बार पूछा गया तो उसको सौ बार लिखा गया एग्जाम का नाम लिख करके, तो ऐसे लेंथ बढ़ती है, ठीक है। आपका मोरल भी कई बार डाउन होता है कि इतना सारा सब कुछ पीवाईक्यू कवर करना है। पीवाईक्यू सिर्फ उतना ही कवर करना है जितना जरूरी है। हम लोग तो हमेशा पाँच साल का रिकमेंड करते हैं, लेकिन तो इस बार हमने क्या किया है कि जितने भी दस से बारह साल पहले के भी जो रेलिवेंट वाले बचे हैं, इरेलीवेंट वाले हटा करके जितने भी रेलिवेंट वाले पीवाईक्यू बचे हुए हैं उसको एक जगह पर कंपाइल कर दिया है। उसी को हमने स्टडी फॉर सिविल सर्विस का पीवाईक्यू कंपाइलेशन कहा है, जो आपको ग्रुप में गिवन है उसी को आप स्टडी करिए। उसमें कोई भी अपडेट होता है या फिर कोई कंफ्यूजन होता है उसको हम पेड क्विज में क्लियर करा देते हैं। जैसे अभी कल एक वीडियो डाला था हिस्ट्री के एक पीवाईक्यू में किसी कंफ्यूजन थी तो उसमें हमने फैक्ट क्लियर किया था, कई बार क्वेश्चन गलत भी होते हैं, मार्केट की पीवाईक्यू कंपाइलेशन में उस गलत क्वेश्चन को हटाते नहीं है तो उसमें समस्या होती है। तो क्लियर है, ये पूरा स्टडी मटेरियल जो है ये एटलीस्ट आपको कवर करना पड़ेगा। कंपाइलेशन लिस्टिंग तो पढ़ना ही पड़ेगा, रिकॉर्डेड वीडियो लेक्चर्स अगर नहीं देख पा रहे हैं तो कोई बात नहीं है। स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज का पीवाईक्यू कंपाइलेशन आपको लगाना चाहिए, ठीक है, पेड क्विज लगाना चाहिए, टेस्ट सीरीज लगाना चाहिए, इतना ज़रूर करना है। और रिकॉर्डेड वीडियो सारे नहीं देख पा रहे हैं कोई बात नहीं है। जो लोग फुल पेड बैच में आए हैं और जो टेस्ट सीरीज और करंट अफेयर के पेड बैच में आए हैं उनको इस तरीके से टेस्ट मिलेंगे। 21 अक्टूबर को आपका शुरू होगा और 22 अक्टूबर से आगे बढ़ते हुए इसको फाइनली हम लोग 29 नवंबर को सारे टेस्ट खत्म कर देंगे। तो पूरा अक्टूबर नवंबर आप प्रैक्टिस भी करते हुए चलिएगा। जो हमने आपको सेवन आवर्स का शेड्यूल बताया था उसमें डेढ़ घंटे इसीलिए रिजर्व्ड हैं प्रैक्टिस के लिए, क्योंकि काफ़ी सारे practice resources study for civil service देता है पेड क्विज के रूप में और टेस्ट सीरीज के रूप में। तो टेस्ट सीरीज आपका लास्ट उनतीस नवंबर खत्म होगा, लगातार ये आता रहेगा, ठीक है। आप देखेंगे ये अनावरत चलता रहेगा कार्यक्रम 21 से लेकर 22, 23, 24 लगभग हर दिन एक टेस्ट लगाने को आपको मिलेगा। टेस्ट लगाने का तरीका एक बार समझ लीजिए क्या है। टेस्ट सीरीज जो है ये किसी ऐप में तो हम लोग कराएंगे नहीं, क्योंकि पेपर आपको ऑफलाइन देना है तो ऑफलाइन माध्यम में टेस्ट सीरीज होगी। आप क्या करिए, टेस्ट सीरीज जो है इसको आप चाहे तो अपने मोबाइल, टैबलेट या पीसी में खोल लीजिए, ठीक है, एक ही तरीका है। दूसरा तरीका है आप प्रिंट कर लीजिए। प्रिंट वाला तरीका थोड़ा सा महंगा है। मोबाइल, टैबलेट या पीसी में खोल करके फिर आप एक ओएमआर रख लीजिए। ओएमआर जो मार्केट में आते हैं, तो ओएमआर जो है आप यूपीपीएससी का ओएमआर ले आइएगा 150 सवाल वाला। तो फुल लेंथ टेस्ट मान लीजिए लगा रहे हैं या फिर मान लीजिए सेक्शनल टेस्ट लगा रहे हैं 100 सवाल वाला, तो बस आपको उसमें देखना है कि कितने क्वेश्चन आपके गलत हुए, कितने सही हुए, और जो क्वेश्चन गलत हुए हैं उसका एक्सप्लेनेशन पार्ट जरूर पढ़ लेना है, जिससे बाद में आगे गलत गलत हो। एक्सप्लेनेशन पार्ट पढ़ना बहुत ज़रूरी है। एक्सप्लेनेशन हमारी टेस्ट सीरीज में इसी वजह से दिया रहता है क्योंकि कई बार ऐसा देखा गया है कि हमारे क्वेश्चन से भले ही डायरेक्ट क्वेश्चन ना आए एग्जाम में, लेकिन एक्सप्लेनेशन से कई बार एक ही एक्सप्लेनेशन से दो दो क्वेश्चन तक आए हैं पास्ट में। स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज की टेस्ट सीरीज से स्टडी फॉर सिविल सर्विस की टेस्ट सीरीज थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन डेंस इसी वजह से रखी जाती है, information oriented, information dense test series रखी जाती है। थोड़ा सा बल्कि भी कई बार हमारी टेस्ट सीरीज को नाम दिया जाता है, लेकिन हम वो कबूल करते हैं, बल्कि भले ही रहे लेकिन इन्फॉर्मेशन डेंस होती है। और ऐसा होता है कि कई बार आप अगर मान लीजिए पांच फुल लेंथ टेस्ट लगा लें तो सिलेबस के एक बड़े चंक का रिवीजन हमारी टेस्ट सीरीज के माध्यम से भी कर सकते हैं। तो इस तरीके से स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज की फ्रेश ओरिजिनल टेस्ट सीरीज आपको मिलेगी इस पेड ग्रुप में और हमारे टेस्ट सीरीज वाले पेड ग्रुप में। निगेटिव मार्किंग जब से इंट्रोड्यूस हुई है तो उसके बाद से यूपीपीएससी के अपर prelims एग्जाम में जीएस पेपर वन में किस सब्जेक्ट से कितने प्रश्न बनते हैं इसको देख लेते हैं। तो आपको अंदाज़ा पड़ जाएगा कि कौन कौन से टॉपिक कम रेलिवेंट है या फिर बहुत रेलिवेंट नहीं है। जैसे आर्ट कल्चर एक कम रेलिवेंट है, मैं आपको पहले बता दूं, एक क्वेश्चन दो क्वेश्चन आते हैं, इससे ज़्यादा आता ही नहीं है। यूपी जी के इस बार चार क्वेश्चन आ गए थे, यूपी करंट अफेयर से दो आए थे, यूपी जी के से पिछले बार भी चार क्वेश्चन आए थे दो हज़ार बाईस में, एक क्वेश्चन यूपी जी के से 2021 में आया था, चार क्वेश्चन आए थे 2020 में। तो चार क्वेश्चन तक आते हैं यूपी जी के के, तो ये भी एक छोटा टॉपिक है, लेकिन कोई भी टॉपिक इग्नोर नहीं करिए, अभी सारे टॉपिक्स पढ़े जा सकते हैं।
जो बड़े टॉपिक्स हैं वो कौन कौन से, जैसे history of India national movement. तो हिस्ट्री ऑफ इंडिया से कितने प्रश्न आते हैं? एंशिएंट से पंद्रह सवाल आए थे, मिडवल से यहाँ पे पाँच सवाल आए थे, मिडवल से यहाँ पे आए थे पाँच सवाल, और एंशिएंट से दस सवाल आए थे, कुल मिलाकर पंद्रह सवाल आए थे। एंशिएंट और मिडिवल से 2022 पेपर में भी पंद्रह सवाल आए थे एंशिएंट मिडिवल से, आठ सवाल आए थे एंशिएंट मिडिवल से 2021 में, और सोलह सवाल यहाँ पर 2020 में आए थे। 2019 में तेरह सवाल आए थे। तो ये वेटेज है एंशिएंट मिडिवल का। और मॉडर्न हिस्ट्री का वेटेज ग्यारह क्वेश्चन इधर, नौ क्वेश्चन इधर, फिर ग्यारह क्वेश्चन, फिर छः, इस तरीके से। तो हिस्ट्री आप देख सकते हैं, हिस्ट्री का वेटेज कितना है। हिस्ट्री का वेटेज लगभग वन सिक्स्थ है, पच्चीस सवाल, छब्बीस सवाल, सत्ताईस सवाल आते ही आते हैं हिस्ट्री के सब मिला करके, ancient history, modern history, medieval history की। फिर बाद में इंडियन इकोनॉमी से कितने क्वेश्चन आते हैं? ग्यारह क्वेश्चन, और ब्रैकेट में सात करंट यहाँ पे लिखा हुआ है, इसमें भी आठ मोस्टली करंट अफेयर लिखा हुआ है, दस और ग्यारह क्वेश्चन इसमें भी ज़्यादातर करंट अफेयर से लिंक होकर क्वेश्चन आते हैं। इकोनॉमी करंट अफेयर ज़्यादा आता है, इकोनॉमी स्टैटिक कम आता है आपके यूपीपीसीएस पेपर में। दोनों में अंतर क्या है इसको एक बार देख लेते हैं। इकोनॉमी स्टैटिक के कम सवाल आते हैं यूपीपीसीएस के अपर prelims में, इकोनॉमिक करंट अफेयर ज़्यादा आते हैं। इकोनॉमिक करंट अफेयर ज़्यादातर बजट इकोनॉमिक सर्वे से मिलकर के बनता है, बजट प्लस इकोनॉमिक सर्वे साल का जो होता है, और कुछ इकोनॉमिकल रिपोर्ट या डेवलपमेंट कुछ आती है, कोई टर्म इन न्यूज़ होता है, उससे ज़्यादा क्वेश्चन बनते हैं। तो इकोनॉमिक सर्वे, बजट, ये मेजर डॉक्यूमेंट होते हैं, और कोई रिपोर्ट वगैरह आ गई उसको हम लोग करंट अफेयर में इंडेक्स सेक्शन में कवर कर लेते हैं। तो बजट इकोनॉमिक सर्वे से क्वेश्चन आते हैं इकोनॉमिक करंट अफेयर के, उत्तर प्रदेश पीसीएस के अपर prelims एग्जाम में, जीएस पेपर वन में। इकोनॉमिक स्टैटिक कम आता है। इकोनॉमिक स्टैटिक में आता क्या है, ज़्यादातर जो एनसीईआरटी क्लास नाइन्थ है उसमें पावर्टी का जो कॉन्सेप्ट है उससे क्वेश्चन आ जाते हैं कई बार। पावर्टी कितने प्रकार की होती है, भारत में पावर्टी की अवधारणा क्या है, पावर्टी लाइन पर जो कमिटीज़ अभी तक बन चुकी हैं उसके संबंध में चीज़ें पूछ लेते हैं। पावर्टी लाइन संबंधी डेवलपमेंट जो हुआ है पास्ट में, विभिन्न सरकारों ने जो कमिटीज़ बनाई हैं या फिर जो अवधारणाएँ विकसित की गई हैं उसके बारे में। जैसे क्वेश्चन आया था 2019 या 20 पीसीएस का क्वेश्चन है कि पॉवर्टी एस्टिमेशन का जो मेथड है भारत में वो कौन सा है। हेड काउंट रेशियो है, कैलोरी इंटेक है, हाउस होल्ड कंजम्पशन एक्सपेंडिचर है, पर कैपिटा इनकम नहीं है। पर कैपिटा इनकम भारत में कभी भी जो है नहीं रहा है पॉवर्टी एस्टिमेशन का कोई मेथड, क्योंकि पर कैपिटा इनकम अभी तक भारत में कैलकुलेट नहीं की गई है एब्सोल्यूट टर्म्स में, ठीक है। तो पर कैपिटा इनकम से कभी भारत में पॉवर्टी एस्टिमेशन नहीं हुआ है, तो ये चीज़ ध्यान रखनी है। तो जो कॉन्सेप्ट अभी भी मतलब अभी डेवलप हो चुके हैं उनके बारे में चीज़ पूछी जाती है उसको हम लोग इकोनॉमी स्टैटिक बोल देते हैं। जैसे इन्फ्लेशन की जो अवधारणा है, या फिर जो कमिटीज़ बन चुकी हैं पहले, या फिर जो इनिशिएटिव सरकार ले चुकी है पहले, वो सब आ जाएगा इकोनॉमी स्टैटिक में। जैसे what is replacement level fertility, ये स्टैटिक में आ जाएगा, ठीक है। जबकि इकोनॉमिक करंट अफेयर में क्या आएगा कि इस समय फर्टिलिटी रेट कितनी है भारत की, ये आ जाएगा इकोनॉमिक करंट अफेयर में। तो ये उदाहरण मैंने आपको दिया। जैसे बजट इकोनॉमिक सर्वे से अगर आप देखें, बजट इकोनॉमिक सर्वे से क्वेश्चन 2021-22 बजट का आया था, तो क्या इस साल जो पेपर होगा 27 अक्टूबर को, क्या उसमें बजट 2021-22 आएगा? कतई नहीं। इस साल जो बजट आएगा 2024-25 का, उससे सवाल आएंगे।
बजट में कोई नई स्कीम अनाउंस कर दी गई, इकोनॉमी में कोई नई टर्मिनोलॉजी इंट्रोड्यूस कर दी गई, कोई नया टारगेट सरकार ने अनाउंस कर दिया, या फिर इंडियन इकोनॉमी का जो आ, कह सकते हैं इस समय कैसा फेसेट है उसके बारे में कोई डिटेल दे दी गई, चर्चा कर दी गई, इंडियन इकोनॉमी का इस समय स्कोप क्या है उसके बारे में अगर क्वेश्चन आते हैं तो वो होगा इकोनॉमी करंट अफेयर, ठीक है। जबकि ये सब चीज़ें इकोनॉमी स्टैटिक की हैं। इन्फ्लेशन की अवधारणा, महंगाई की अवधारणा, W P I, C P I, ठीक है, कंज्यूमर बास्केट, इन सब चीज़ों के बारे में अगर आप करेंगे तो ये इकोनॉमी स्टैटिक में आएगा, क्योंकि ये डेफिनेशंस ऑलरेडी बन चुकी हैं स्टैटिक। इकोनॉमी स्टैटिक के लिए इकोनॉमी कंपाइलेशन जो हमने दी है, अभी मैं सब्जेक्ट वाइज आपको बताने जा रहा हूँ कि सब्जेक्ट के लिए क्या क्या है, तो उसमें आपको कवर हो जाएगा। इकोनॉमी स्टैटिक के लिए जो कि कम प्रश्न आते हैं उसके लिए इकोनॉमी कंपाइलेशन काफ़ी है। इकोनॉमी करंट अफेयर में क्या होता है कि बजट इकोनॉमिक सर्वे के जो नोट्स हम देंगे, अभी इंटरिम बजट का जैसे दे दिया गया है ग्रुप में, बजट इकोनॉमिक सर्वे के नोट्स आपको मिल जाएंगे। जैसे बजट इकोनॉमिक सर्वे आ जाएगा फिफ्टीन टू ट्वेंटी डेज़ में आपको मिल जाएंगे, तो उसके बाद जो है आप उससे पढ़ लीजिएगा, उतना सफिशिएंट होता है। बजट इकोनॉमिक सर्वे ऐसा नहीं होता कि हम आपको कहेंगे कि आप डॉक्यूमेंट डाउनलोड करके पढ़िए, सरकार के डॉक्यूमेंट पढ़िए, ऐसा नहीं होगा। जो हम आपको समरी देते हैं उसी में से आपके क्वेश्चन आ जाते हैं, हर बार यही होता है। फिर जनरल साइंस के करीब 19 प्रश्न इस पे आते हैं, 22 प्रश्न यहाँ पर आए थे 2022 में, 24 आ गए थे 2021 में, 11 प्रश्न आए थे 2020 में, 2019 में आए थे 22 प्रश्न। तो इस तरीके से जनरल साइंस आपके एग्जाम में आती है। साइंस टेक्नोलॉजी के भी कुछ क्वेश्चन आते हैं, वो मंथली करंट अफेयर में कवर हो जाते हैं। जनरल साइंस और साइंस टेक्नोलॉजी में अंतर जैसे समझ लीजिए, जितनी भी लेटेस्ट इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज होती है या फिर भारत सरकार के कोई मिशन होते हैं, इसरो के कोई मिशन होते हैं, या इमर्जिंग कोई टर्म है या फिर कोई डेवलपमेंट है, जैसे कार्बन कैप्चर अभी काफ़ी चर्चा में है, कार्बन कैप्चर, इसके लिए एक प्लांट भी लगाया गया है कहाँ पे, आइसलैंड में। तो ये पूछ सकते हैं कार्बन कैप्चर टेक्नोलॉजी कैसे है। जैसे जब नेट जीरो की अवधारणा आई थी तो नेट जीरो के बारे में पूछा गया था 2022 वाले में कि नेट जीरो की अवधारणा क्या है, ये कैसे काम करता है, नेट जीरो का टारगेट क्या है। और जैसे चंद्रयान टू के बारे में जो लॉन्चिंग व्हीकल यूज़ हुआ था उसके बारे में पूछा, चंद्रयान थ्री का लॉन्च व्हीकल जैसे L V M three M four है, L V M three M four जो लॉन्च व्हीकल है इसके बारे में आ सकता है। तो ये साइंस टेक्नोलॉजी हो गई। कार्बन फाइबर जैसे अभी काफ़ी चर्चा में है, कार्बन फाइबर जो स्टील से भी ज़्यादा मजबूत है और बहुत हल्का भी है, प्लास्टिक से भी ज़्यादा हल्का, स्टील से ज़्यादा मजबूत है, कार्बन फाइबर इस समय चर्चा में है। और जो ए आई आजकल काफ़ी चर्चा में है। तो ये सारी चीज़ें क्या है, ये सारी चीज़ें जो है इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज़ हैं, तो ये साइंस टेक में आएगा। और जो सारी चीज़ें हम अपनी एन सी ई आर टी बुक्स में पढ़ते हुए आए हैं या जो पुरानी तकनीक है, जो स्पेक्ट्रम है, स्पेक्ट्रम ऑफ लाइट है, जो हमारे शरीर की बॉडी की वर्किंग है, वो सारी चीज़ें जो आ जाती हैं ये जनरल साइंस में आ जाती हैं। जैसे गोल्डन राइट, गोल्डन राइस जो है किस में रिच होता है, बीटा कैरोटीन में, ये जो है स्टैटिक वाला सवाल हो गया या जनरल साइंस वाला सवाल हो गया। कौन सा मेटल जो है ऑयल में स्टोर करके नहीं रखा जाता है, तो मैग्नीशियम को रखने की ज़रूरत नहीं पड़ती है।
जैसे हमारा ये पसीने के बारे में पूछा है कि पसीना जो है ये ह्यूमिड क्लाइमेट में जल्दी सूखता है, तो ये गलत है, पसीना ह्यूमिड क्लाइमेट में देर से सूखता है। और जो है sweat evaporates faster in humid climate, तो ये दोनों ही कथन यहाँ पे रॉन्ग हो गए। तो इस तरीके से जो है हमारी बॉडी की वर्किंग संबंधी जो चीज़ें पूछी जाती हैं, जो जितने भी मटेरियल हम अपने अराउंड देखते हैं, फ्रीऑन किसमें काम आता है, रेफ्रिजरेशन में, आयोडोफॉर्म एंटीसेप्टिक है, ट्राई नाइट्रोग्लिसरीन विस्फोटक है टीएनटी, और टेफ्लॉन क्या है, टेफ्लॉन जो है एक क्या है, पॉलीमर है, थर्मोप्लास्टिक पॉलीमर है। तो इस तरीके से हमारे अवधारणाओं पर आधारित क्वेश्चन साइंस जनरल साइंस के होते हैं और जनरल साइंस के क्वेश्चन ज़्यादा आते हैं, साइंस टेक्नोलॉजी के कम आते हैं। साइंस टेक्नोलॉजी किसमें कवर्ड है, मंथली करंट अफेयर में ऑलरेडी कवर्ड है। इंडियन पॉलिटी के 22 प्रश्न आते हैं इसमें, सोलह प्रश्न आए थे 2022 में, 26 प्रश्न आ गए थे 2021 में, 20 प्रश्न 2020 में और 20 आए थे 2019 में। तो इतने पॉलिटी के क्वेश्चन होते हैं। इंडियन ज्योग्राफी वर्ल्ड ज्योग्राफी कुल 21 सवाल आए थे, इंडियन ज्योग्राफी वर्ल्ड ज्योग्राफी से 18 आए थे 2022 में, 16 आए थे 2021 में, सोलह दो हज़ार बीस में और 2019 में 18 क्वेश्चन आए थे। इसके बाद इन्वायरमेंट इकोलॉजी के छः प्रश्न आए थे, आठ प्रश्न इसमें आए दो हज़ार बाईस में, चार प्रश्न 2021 में, तेरह प्रश्न 2020 में और 2019 में 12 प्रश्न आए थे। मिसलेनियस टॉपिक्स जो है इससे कई सारे क्वेश्चन आते हैं, जैसे 20 आ गए थे 2022 में, इस बार 10 ही आए थे, 12 आ चुके हैं, 22 आ चुके हैं, 16 आ चुके हैं। तो मिसलेनियस टॉपिक्स जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। मिसलेनियस टॉपिक्स की एक ही पीडीएफ हम आपको देंगे ग्रुप में जो दी जा चुकी है। मिसलेनियस के सभी टॉपिक्स की अपडेटेड पीडीएफ हमने ग्रुप में डाल दी है। अब कोई लेटेस्ट अपडेट एक्सपेक्टेड भी नहीं है, सारे रिपोर्ट्स वगैरह का अध्ययन कर लिया गया है, लेकिन अगर एग्जाम तक दिसंबर मिड तक कोई भी माइनर अपडेट अगर आ जाता है तो उसको अलग से ग्रुप में हम साझा कर देंगे और आपको बता देंगे कि पीडीएफ में ये अपडेट आप लोग कर लीजिए। तो मिसलेनियस भी एक तरीके से अपडेटेड आपको मिल चुका है। लेटेस्ट अपडेटेड मिसलेनियस और कहीं पर भी अवेलेबल नहीं है अभी तक इंटायर मार्केट में। ये हमने जो है हमारी टीम ही करती है और श्री ज्ञान सर पूरा इसमें इन्वॉल्व होते हैं मिसलेनियस में, सारी अपडेट्स खुद ही कई बार वो चेक करते हैं और तब आपको ग्रुप में दी जाती है। तो ग्रुप में दिए गए डेटा पर कोई भी संदेह नहीं करिएगा, उसको गूगल नहीं करिएगा कि गूगल में तो ये सर ये दिखा रहा है, गूगल में वह दिखा रहा है, उस पर कोई संदेह नहीं करिएगा। मिसलेनियस में सारी चीज़ें अपडेट करके आपको ग्रुप में दे दी गई हैं, वही स्टडी करिए। अगर कुछ माइनर चेंज होते हैं, मान लीजिए किसी ऑर्गेनाइजेशन में कोई हेड चेंज हो जाता है, किसी ऑर्गेनाइजेशन में कोई दूसरा राष्ट्र अध्यक्ष बन जाता है, तो वो हम अपडेट करेंगे करंट अफेयर में और आगे अलग से भी पेड ग्रुप में बता दिया जाएगा। पेड क्विज ग्रुप से प्रैक्टिस करना बहुत ज़रूरी है। जो लोग केवल पेड ग्रुप में आए हैं क्विज वाले में वो तो कर ही रहे होंगे, लेकिन अन्य सभी लोग जिनको पेड क्विज में जोड़ा गया है तो वो देखने के लिए नहीं है, उसको अटेम्प्ट करिए क्वेश्चंस को। जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं पेड क्विज में, कई क्वेश्चन डायरेक्टली आपको एग्जाम में देखने को मिलने वाले हैं। हर बार ऐसा होता है, चालीस पैंतालीस क्वेश्चन, कई बार पचास क्वेश्चन डायरेक्टली पेड क्विज से आते हैं, स्टडी फॉर सिविल सर्विस के पेड क्विज से। करंट अफेयर के हों, जीएस के सवाल हों, जैसे यहाँ पर पूछा गया कि इस पोर्टल को किसानों के लिए कृषि से संबंधित कोई भी जानकारी प्राप्त करने के लिए लॉन्च किया गया है। तो मान लीजिए हम यहाँ पर चूज करते हैं सी वाला, तो ये गलत है। इसमें राइट आंसर कैसे पता चलेगा, यहाँ पर देखेंगे व्हाइट कलर से टिक मार्क किया हुआ है, व्हाइट टिक मार्क।
वाइट टिक मार्क से हमको पता चलता है कि ये सही उत्तर है और क्रॉस से पता चलता है कि हमारा दिया हुआ उत्तर गलत था। इसके अलावा पेड क्विज ग्रुप में कई सारे नोट्स का रिवीजन भी हम लोग करा रहे हैं, जैसे नोट्स आपको करंट अफेयर में और अदर कहीं मिला होगा मिसलेनियस वगैरह में, लेकिन इसको अलग से पॉइंट आउट कर दिया गया है कि डायरेक्टली अगर इससे स्टेटमेंट वाला क्वेश्चन बन जाए तो आप कर सकें। और क्वेश्चन सही वाला कैसे पता चलेगा, जैसे आधुनिक आंध्र प्रदेश के भाग वारंगल की रानी रुद्रमा देवी किस वंश संबंधित थी, इसमें जैसे हम लोग चूज़ करते हैं मान लीजिए काकतीय वंश, तो ये सही आपका है। तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर ब्लू हो गया पूरी लाइन और वाइट टिक मार्क यहाँ पर लगा रहा, क्रॉस कहीं भी नहीं हुआ। अगर क्वेश्चन में क्रॉस लग जाता है रेड क्रॉस, तो इसका मतलब आपने गलत उत्तर दिया है। अगर क्रॉस नहीं लगता और ये वाइट टिक मार्क सस्टेन रहता है उस ऑप्शन पर जो आपने चूज़ किया, तो इसका मतलब है कि वो करेक्ट है। ठीक है, तो इस तरीके से पेड क्विज सारी लगानी है। आप लोग पूछेंगे कहाँ से कहाँ तक पेड क्विज लगानी है, कई लोग ये भी पूछेंगे। तो मेरा उत्तर यही है कि आपको ऐसे तो शुरुआत से लगाना पड़ता है। यहाँ पर यहाँ पर पिंड मैसेज है, यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन का लिंक यहाँ पर गिवन है, पहले क्वेश्चन पर पहुंचा जा सकता है इस पर टैप करके इस तरीके से। पहले क्वेश्चन से ही लगाना चाहिए आपको, लेकिन अब चूंकि करंट अफेयर थोड़ा सा पुराना हो चुका है, जून 19 2023 को पहला क्वेश्चन अपलोड किया गया था, तो जून 2023 से लेकर आप जो है अक्टूबर नवंबर तक का करंट अफेयर वाला सवाल छोड़ सकते हैं। बाकी जीएस वाले तो सारे ही लगाने चाहिए। अब सारे क्वेश्चंस लगाने से आप उतना ही कॉन्फिडेंट महसूस करेंगे। जितने ज़्यादा आप सवाल लगा करके जाते हैं किसी भी वस्तुनिष्ठ पेपर को अटेम्प्ट करने से पहले, उतना ही कॉन्फिडेंट आप महसूस करते हैं। और कई बार ना आता हुआ सवाल भी आप चूंकि प्रैक्टिस करे हुए होते हैं, सही क्वेश्चन तक कई बार पहुंच जाते हैं अपनी अप्रोच के माध्यम से, प्रेजेंस ऑफ माइंड के माध्यम से, और प्रीवियस में आप जो टेक्निक यूज़ करते हैं बार बार यूज़ करते हैं उस टेक्निक को, और वही क्वेश्चन वही टेक्निक अगर उस क्वेश्चन लगाते हैं क्वेश्चन पेपर में तो सही भी हो जाती है। कई बार आपने खुद ऑब्जर्व किया होगा। तो प्रैक्टिस का महत्व यहाँ पर बहुत ज़्यादा है। पेड क्विज से प्रैक्टिस यहाँ पर करना ज़रूरी है। शुरुआत से सारे क्वेश्चन लगाइएगा, हालांकि करंट अफेयर के क्वेश्चन पेड क्विज वाले उसी टाइम फ्रेम के आप याद करिएगा, यानी अक्टूबर 2023 से लेकर अभी तक का करंट अफेयर वाले सवाल इसमें देखिएगा। करंट अफेयर वाले सवाल अक्टूबर 2023 से पहले के नहीं लगाइएगा, बाकी जीएस वाले सारे सवाल इसमें लगा लीजिएगा। ठीक है, कैसे लगाना, कैसे उपयोग करना, सब कुछ हमने इसमें बता दिया आपको। अंतिम 50 दिवस की जो Strategy है इसको अगर हम समराइज करें, सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी हैं। केवल स्टडी फॉर सिविल सर्विस के स्टडी मटेरियल पर रिलाई करना है। स्टडी मटेरियल में के साथ हमने जो प्रैक्टिस रिसोर्स आपको दिए हैं टेस्ट सीरीज और पेड क्विज के फॉर्म में, इसको रेगुलरली आपको लगाना है। रेगुलरिटी और कंटिन्यूटी ये जो जो चीज़ें हैं ये सिर्फ स्टूडेंट मेंटेन कर सकता है। जो परीक्षार्थी परीक्षा देने जा रहा है ये उसकी जिम्मेदारी है, कोई अन्य व्यक्ति इसकी जिम्मेदारी ले ही नहीं सकता, चाहे आपका संस्थान हो, चाहे आपके अन्य सपोर्ट वाले लोग हों, आपके शुभचिंतक, आपके माता पिता तक इसमें आपको सपोर्ट नहीं कर सकते हैं। रेगुलरिटी, कंटिन्यूटी, स्टडी और रिवीजन में स्टूडेंट को बनानी पड़ेगी। सात से दस घंटे आपको सीरियस रहने पड़ेगा। अगर आप अभी तक भी कंटिन्यूस नहीं कर पाए हैं, आपको किसी न किसी तरीके से कंटिन्यूटी में आना होगा, अदरवाइज फिर वेट करना होगा 2025 वाले के लिए। लास्ट मोमेंट डाउट क्लियरेंस भी अवेलेबल है, जो लोग फुल पेड ग्रुप को ज्वाइन करेंगे लास्ट मोमेंट में आपका पूरा डाउट क्लियरेंस किया जाएगा। कोई भी आपका डाउट है आप पूछ सकते हैं। स्टडी मटेरियल संबंधी आपका डाउट है, आपका पेड क्विज में कोई डाउट है, टेस्ट सीरीज में कोई डाउट है, आप स्क्रीनशॉट भेज करके उसमें पूछ सकते हैं। पढ़ना सिर्फ स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज का स्टडी मटेरियल है, एटलीस्ट उन सभी लोगों को जो लोग पेड ग्रुप को ज्वाइन किए हुए हैं।
लास्ट डाउट है क्या नोट मेकिंग करनी चाहिए, तो मेरा उत्तर होगा नहीं, अभी इतना नोट मेकिंग पर आप आपको लास्ट टाइम फोकस नहीं करना चाहिए। नोट मेकिंग का समय अब जा चुका है, अब आपको यहाँ पर जो कर, आ, काम करना है वो करना है रेगुलर रिवीजन का। रेगुलर रिवीजन और प्रैक्टिस पर ज़्यादा फोकस करना है, रेगुलर रिवीजन और प्रैक्टिस पर ज़्यादा यहाँ पर रिलाई करना है। जितने में आप नोट बनाएंगे एक सब्जेक्ट का, उतने में दो तीन सब्जेक्ट जो है दो बार रिवाइज कर चुके होंगे। रिवीजन पर ज़्यादा फोकस करना है। रिवीजन का मतलब रटना नहीं होता है। कई कई बार आप लोगों को गलतफहमी होती है, खासकर फर्स्ट टाइमर्स को, कि क्या सारी चीज़ें याद करनी होती है। नहीं, आपको हिस्ट्री की सारी डेट्स याद करनी है, उत्तर है नहीं। ज्योग्राफी में सारे कॉन्सेप्ट रटने हैं, डेफिनेशंस याद करने, उत्तर है नहीं। साइंस में क्या आपको सारे टेबल्स और फैक्ट्स याद करने, उत्तर है नहीं। तो करना क्या है, करना है रिवीजन। जितना आप रिवाइज करेंगे उतना ही आप अपने लक्ष्य के पास जाते जाएंगे। रिवीजन आधारित ही सवाल आते हैं ऑब्जेक्टिव वाले आपके prelims में, और कंसेप्चुअल सवाल आते हैं जो भी आपने अभी तक कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग बनाई होगी। अगर नहीं बना पाए हैं तो आप कंपाइलेशन पीडीएफ जरूर पढ़ लीजिएगा सारे सब्जेक्ट की। जितने कॉन्सेप्चुअल सवाल पूछे जाते हैं, जिस तरह के पूछे जाते हैं, वो करने लायक आप खुद को महसूस करेंगे। अगर फिर भी बहुत कमज़ोर महसूस कर रहे हैं, थोड़ा ज़्यादा समय देकर सारे के सारे आप रिकॉर्डेड वीडियो लेक्चर्स निपटा डालिए। उसके बाद लिस्टिंग कंपाइलेशन एक बार रिवाइज कर लीजिए, प्रैक्टिस रिसोर्स एक बार लगा लीजिए सारे। अभी भी जो है किया जा सकता है बिल्कुल, समय देने वाले अभी भी क्लियर करेंगे। आप लोगों में से एक ही लोग वो निकलेंगे जो क्लियर करेंगे, और बिल्कुल ही पहले भी लोगों ने किया, कोई इसमें रॉकेट साइंस नहीं है, बिल्कुल अभी भी किया जा सकता है। दम लगाना पड़ेगा, समय देना पड़ेगा, घंटे गिनने का वक्त नहीं है इस बार, अब जुट जाने का समय है और अच्छी तरीके से बढ़ने का समय है। जो भी स्टडी फॉर सिविल ने दिया है आपको, यही आपको एग्जाम में काम आने वाला है और यही इसी का प्रूफ वगैरह हम देते हैं। बस आ, सवाल ये रहेगा कि कितने सारे लोग कितना हद तक सीरियस हैं इसको कंप्लीट करने के लिए। तो पेड ग्रुप में आ चुके हैं आप लोग, अपनी जो है सेवन से टेन आवर्स की स्टडी यहाँ से शुरू कर लीजिएगा। कोई डाउट है आप पेड ग्रुप में पूछ सकते हैं, डिस्कशन ग्रुप वाले में, अदरवाइज Gyan sir के व्हाट्सएप नंबर पर पूछ सकते हैं।